बिहार की पहचान है ये जाइक का भंडार है ये पूरे देश दुनिया में ये जाना जाए 52 परतों से ही यह बन पाए दिखने में हो पैटीज जैसा लेकिन स्वाध हो इसको मीठा और नमकीन सा कईयों का ये पुस्तैनी काम इसी से बढ़ाएं विद दुनिया में बिहार का नाम चलिए अब देते हैं इसका परिचे जिसे सुन आप भी करेंगे इसे खाने का निश्चे नाम है इसका सिलाव का खाजा जो भी खाता उसके मन को भाजाता आपने अपने आसपास कई बार सिलाव के खाजे का नाम सुनाई होगा इसके गिंती उन मिठाईयों में की जाती है जिसे लोग अगर एक बार खाले तो दुबारा खाना चाहते हैं इसकी चर्चा केवल बिहार में ही नहीं बलकि पूरे देश और यहां तक की दुनिया में की जाती है वैसे तो इस मिठाई को देश के कए हिस्सों में बनाया जाता है पर सिलाव में बने खाजा ने सभी के दिलों में अपनी एक खास जगह बना रखी है जिसके तुलना किसी और खाजे से नहीं की जा सकती ऐसे में अगर आप भी कभी राजगीर नालंदा के ब्रह्मन पर हो तो सिलाओ के इस खाजे का स्वाद लेने से ना चुकें बता देए कि खाजा के पीछे की कहानिया बेहत दिल्चस्प है इसके जटल बनावत और कई मूल कहानियों के साथ ऐ पुर्वी हिस्से से हुई है ऐसा ही एक अन्य सिधान्त है जो इस बात पर जोड़ देता है कि हम ओडे वंस के दौरान सिलाओ नामक एक छोटे से गाउं में उत्पन हुआ था जो वर्तमान बिहार के प्राचिन सहर मितला और नालंदा के बीच स्थित है इसकी तुलना मध् ने मिठाई की पेसकस की इस मिठाई के स्वाद को चकर गौतम बुद्ध ने अपने शिश्यों को भी इसका स्वाद लेनी और इसे और अधिक लोगप्रिये बनाने के लिए प्रोतसाहित किया इसके साथ ही देली पाइनियर के एक अन्य अंस से यह पता चलता है कि पुरा त इस खाजे की सुरवाद 200 साल पहले पासंदे काली साह के दौरा की गई थी पहले के समय में लोग इसे खजूरी के नाम से भी जानते थे लेकिन समय के साथ इसके नाम में भी बदलाव हो गया है और आज इसे खाजा के नाम से जाना जाता है 200 साल बीट गय लेकिन आज तक इ खास बात यह है कि आज तक इनके परिवार से कोई बाहर नहीं गया है लेकिन खाजा को जरूर बाहर तक पहुंचाया है। सिलाओ के खाजा को इंटरनाशनल पहचान दिलाने में काली सा खाजा दुकान के संचालक संजीव कुमार का अहम रोल है। संजीव कुमार का कहना है कि उनकी बहाली दरोगा में हो गई थी लेकिन उनोंने अपने पूर्वज के काम को करना सही समझा और इसे ही आगे बढ़ाने का निश्चे किया। और आज के इस समय में उपके परिवार से करे 30 लोग इस वेबसाय से जुड़े हुए हैं। उस समाने में यह खाजा एक पैसे में सेर बेचा जाता था। बता दे कि कालीशा के वनसजो द्वारा निर्मित खाजा आज ओनलाइन अमेरिका, लंद, दुबबई, पाकिस्तान, स्पेन, सिंगापुर तक पहुँचाई जा रही है। आपको बता दे कि सिलाओं में बनाये गए, खाजी का प्रदर्शन 1986 में अपना महुचसो नई दिल्ली में हुआ था। जिसके बाद कालीशा के वनसज संचाय कुमार को 1987 में मौरिसस जाने का मौका मिला जहां सांग महुचसो में मिठाई में खाजा को सर्वस्रेश्ट मिठ का दर्जा मिला. 1990 में दूरदर्शन के लोगप्रिय सांस्क्रितिक सीरियल सुर्भी वर्ष 2002 में अंतराष्ट्रिय पर्यटन वब्यपार मिला नई दिल्ली के अलावा अन्य कई मौके पर खाजे ने अपनी धूम दिखाई. आज के समय में इस खाजे को भारत के बारभ पार परमपरिक फ्यंचन अंतराष्ट्री अस्तर पर पेश किये जाने की योजना है. कालिसा के यहां बने खाजे में बावन परते होती है और साथ ही काफी स्वादेस्ट और कुरकुरा होता है. यह नमकीन और मीठा दोनों ही स्वाद में पाया जाता है. चानकारी के लिए बता गया है जिसके बाद लोगों के बीच इसके डिमांड और भी जादा बढ़ गई है. आज के समय में सुद्देश घी में बने मीठी खाजा की कीमत 920 रूपे किलो है वहीं वनस्पति घी में बना मीठा खाजा 400 रूपे किलो और साधा पर नमकीन खाजा 450 रूपे किलो ग्रा यहा मिलने वाला खाजा 5 वेराइटी का होता है जिनमें मीठा खाजा, नमकीन खाजा, देसी घी वाला, साधा खाजा और खुआ वाला खाजा शामिल है. आपको हम बता दे कि खाजा के वल स्वात के लिए ही नहीं जाना जाता बलकि यह हमारे स्वास्ते के लिए भी काफी फाइदे मंद होता है. खाजा का निर्मान गेहों के आटे, घी और भी कई चीजों से किया जाता है, जो की काफी निट्रिशन से भड़ा होता है और साथी यह कामो तचक भी होता है. खाजा गेहों के आटे से बनता है इसलिए यह वजन में काफी हलका होता है. यह कमजोर सर को तागत देता है और वैसे इनसान को यह काफी रहत पहुचा आता है जिसे उल्टी की बिमारी हो यह पेट की पाचन ख्रिया को भी दूर करता है और आप के स्वास्ते में सुधार करता है खाजा मनुष्य के सरीर में पोशक देनी वाला आहाड होता है घी पोशक तत्वों को आफशोसित करने में मदद करता है और प्रतिरक्षा प्रनाली में सुधार कर सकता है क्योंकि इसमें एंटी ओक्सिडेंट होते हैं यह पाचन सम्बंदी समस्त्याओं को भी दूर कर सकता है आज के लिए बिहारी जाइका में इतना ही कल फिर मिलेंगे एक नए वियंजन के साथ तब तक के लिए धन्यवाद